सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिस अन अपडेट मेडिकल स्टोर से मिल जाती है दवाया लेकिन जो दवाय में बताने वाला हूँ उसका एफेक्टिव रिजल्ट है और तुरंट आपको उसका रिजल्ट मिल जाता है पाँच मेड के अंदर अंदर आपका दर्द स्टोर से जाकर करके आप ले लें कहीं किसी डोक्टर के पास ना जाना पड़े और दो रूपे से भी कम में आपका काम हो जाए तो ये टेबलेट कौन सी है उसके बारे में जान लेंगे लेकिन वीडियो पर नए है चैनल पर आप नए है तो फ्रीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तक धेर सारी ऐसी वीडियो आपको मिलती रहें तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे डाइलोना फोट टेबलेट के बारे में अब जान लेते हैं इसे बनाने वाली कंपनी को उसी है तो इसे मेप्रा लेबरेटरी बनाती है इस कंपनी की दवाई जितनी भी है उसका रिजल्ट काफी अच्छा होता है काफी जानी मानी विस्वश्णी है कंपनी है तो इसकी जितने भी product है उनका काफी अच्छा result आपको देखने को मिलता है अब जान लेते हैं इसके अंदर क्या क्या चीजे पड़ी हुए composition क्या है दोस्तों इसके अंदर diclofenac sodium 50 mg यानि 50 mg में पाये जाता है हाला कि देखे वह सारी दभाई हैं जिसमें diclofenac पाये जाता है आप आप कहेंगे diclofenac तो मैं पता है हम injection भी ले लेते हैं टेबलेट भी ले लेते हैं लेकिन भाई इसमें जो दभाई पड़ी है उसका result ही कुछ और है जरूरी नहीं है कि भाई diclofenac आप ले रहे हैं तो दर्द ठीक हो जाए देखे चाय की पत्ति आप इस्तेमाल करते हैं एक तरफ ताज महल चाय है एक तरफ साधी चाय की पत्ति है दोनों के प्राइज में अंतर है दोनों के स्वाद में अंतर है जैसा कि आपको बता चुका हूँ, बात कल लेते इसके प्राइज की, तो देखे, 19 रुपे की एक स्ट्रिप मिल जाती है, तो एक टैबलेट 2 रुपे से भी कम की आपको मिलती है, यह एक रुपे 90 पैसे की आपको एक गोली बढ़ जाती है, यह आज की डेट में इसके प्राइज है, जो कि आपको जैनुएन, आपको जो मिल जाता है, वो 19 रुपे की एक स्ट्रिप आपको मिल जाती है, अब आपको कैसा भी दर्द की ओना हो, कहीं भी दर्द की ओना हो, वो आपको बहतर रिजल्ट देती है, फर्स टेड के रूप में आपको रखनी चाहिए, देखिए हमें, मैंने जैसकी बताया है कि आपको पता नहीं है, कब आपको दर्द उट जाए, आपको पत्री का दर्द उट गया, आपको खिचाव आ गया, आपको जटका आ गया, आपको नसो का दर्द हो गया, आपको कोई सूजन वगएर आ गई, और आप उसके वी से पर पहतरीन गोली का काम करती है। लेकिन अगर आपको देखे दर्द लगातार बन रहा है। आपने टेबलेट लिटी फीटी हो गया। फिर टेबलेट फीटी हो गया। लेकिन वो लगातार बना हुआ है 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन। तो ऐसी condition प्लीज अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखा ले, क्योंकि हो सकता है कुछ और condition हो, यह तो temporary आपको solution मिल गया, आपको दर्द था, ठकावाटी दर्द, आपने गोली खाई, आपको राम लग गया, लेकिन पता चला आपको पत्री है, तो पत्री का दर्द रोख अंदर अंदर यह result दिखाती है, तो बहुती बहतरी टैबलेट है, तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, अगर आप कोश्च से संबनित कोई जान करे ले नहीं है, तो आप message कर सकते है, आपके सभी कोश्चिनों के अंसर करने के पूरी कोश्चित करता वीडियो अगर अच्छी लगी हो, चैनल पर आप नहीं हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यारी सहरूर दिखाए, वीडियो में तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद